देश में बाजपा द्वारा चिलाएगी स्दस्यता अभियान को और तेजी देने के मकसद से बभीन मोर्चाओं द्वारा बैठका आयोजिन किया जा रहा है इसी के चलते बिलासपुरों के बासा एवन संश्कृति बिवाग के सबागार में बीजेपी महला मोर्चा द्वारा पर देश तर्य बैठका आयोजिन किया गया जिसके अधिश्ता महला मोर्चाओं की परदेश देश दनेश्वरित चा कुरने की देश भर में भाजपा द्वरा चलाए जा रहे सदस्यत अभ्यान को और तेजी देने के मकसद से विभिन मोर्चों द्वरा बैठकों का आयोजन किया जा रहा है इसी के चलते बिलासपुर के भाशा एवं संस्कृति विभाग के सभागार में बीजेपी महिला मोर्चा द्वारा परदेश तरी बैठक आयोजन किया गया जिसकी अध्यक्षता महिला मोर्चा की परदेश अध्यक्षा धनेश्वरी ठाकोर ने की तो साथ ही बीजेपी के परदेश अध्यक सत्पाल सत्तिवा संगठन मंत्री पवनराना विशेश रूप से बैठक में मौजूद रहे बैठक में सदस्ता अभियान के तहट अधिक से अधिक महिलाओं को जोडने के साथ साथ परदेश के दो विधान सबहाओं धरमशाला और सिर्माओर के पचाद में होने वाले उपचुनाव को लेकर चर्चा भी की गई सद्पाव सत्ती का कहना है कि पिछली वार जहां परदेश बर में चलाए गए सदस्यता अभियान के तहट नौ लाख लोगों को जोड़ा गया था तो वहीं इस बार अभियान के तहट पांच लाख नए लोगों को जोड़ा जाएगा इसके साथ ही उन्होंने प्रदेश के दोनों हलकों में होने वाले उपचुनावों में बीजेपी उमिदवार की जीत का डावा भी किया हिमाचल प्रदेश में हमने फिशले वार 9.5 लाक से 10 सिदा बनाई थी जो कनफर्म होई थी वैसे हमारी 13.41 जार मेंबर शिप थी उसका जो हमारा सम्धाने जरूरत है उसके साथ से तीन साल के परदीश में से बढ़नी चाहिए हिमाचल प्रदेश में साड़े 9.00,000,000 का हम लोगों ने 50.00,000,000 पर देश में हम लोगों करेंगे उपचनाबों के त्यारी वारती जनता पार्टी लगतार कर रही है और हमारी सरकार और पार्टी का संगठंग ये उस त्यारी में लगे हैं और जिस तरह सा परिणाम जल्टा ने अशीरवाल नेंदर मोदी जी के नितिता में और जैराम जी के नितिता में हमाचप देश में द बक तो चलक छोड़े से ब्रेक का ये मिलते हैं ब्रेक के बाद